हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जतीन यार तो बिलीव नहीं करेगा कल रात को ऐसे पैसेंजर मिले थे ना जहर थे एक नंबर के यार एक तो दारू पिके भंड थे उपर से ऐसे बीएब कर रहे थे जैसे कि महाराज हो कहीं के अड़े दो साल से क्याप चला रहे हैं अब तो आधत सी हो गई है वैसा पानी द कि जनम देन वाले देन अपना मूड़ खड़ाप मत कर यह डख, हैपी पड़ते हैं तुझे, केसे तेरे आई-कार्ड पर देखाता है, ज्यादा कुछ मैंगा तो हैं नहीं, एक चोटासाई गेफ्ट है वैसे कांकी पुख इंगे तेरी? अड़े, बैंडरा गिड़े. अड़े, वा. आज़े. एए, रुकरे, एए. एए, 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 इशाणी, इधर, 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 इधर. आमचाये, एए, आटोवालांसा, काई? हम अपने मर्जी से थोड़ी आते हैं. बुकिंग आते हैं, तो लेनी पड़ती है. हमारी मजबूरी है. यह वासाडी है. मजबूरी काड़ी ना तुझी? शाला, यह लोग इधर आकर अपना धंदा खराब करते हैं. और उपर से आमको बताते हैं. आप लोग का धंदा हम लोग खराब नहीं करते हैं. आपका यह रवय्या खराब करते हैं. सवारी मिलती है, तो आप लोग जाते नहीं हो. तो मजबूरी में आकर लोग हमारी कैप बूक करते हैं. इसमें हमारी क्या गलती है? हमाजा बापपात्ता एरिया है. मैं इधर धंदा करे या ना करे? तुम दोनों इधर ने दिखना चाहिए. तुम दोनों इधर ने दिखना चाहिए. सेर्यस्ली, सर आपने हिस्ट्री क्रेट किये, ना सर्फ ये इतनी कम एज में ये अवार्ड पाकर, बालकि पुमें इंपार्मेंण क्या है और हुइसे कैसे सपपोर्ट करनें इसे प्रोव करके? Seriously, sir. Thank you. Exactly, sir. हमारी मिट का फार्मसी पहले ऐसी कंपनी है, जहांकी सारी MRS फीमेल्स हैं. Guys, please, clap for sir. Thank you, thank you. Thanks everyone. First, I'll tell you that it's just a beginning. Now we have to achieve a lot of different things. So, let's get back to work. तुम्हारा लेना, अग्शली मेरी एक डॉक्टर के साथ मेटिंग है, तो मैं डिनार उसी के साथ ही करूँगा हाथो बता क्या रहे है, ये तो रोज का है तुम्हारा, तुम्हारे वार्स ले रहे हो, और मैं तुम्हारे ओर्डर्स शीवा मागया कॉलिज से? मुझे पता है, तुम मुझे इग्नॉर कर रहे है, अब इस टाइम पर तो आई गया होगा ना वो, कॉलिज से? वो ठीक है? इस गर में मेरे आला वाना सब ठीक है, तुम उफिस से ओडर दे रहे हो, और वो कॉलिज से आकर, जब से आया है तब से एक ही बात की रट लगाया बेठा है, तो दे दो थोड़ा सा, उसका ध्यान रखो, अगर नहीं.. तुमने हालत देखी उसकी, कितनी खराब होती जा रही है, प्रिया प्लीज, उसे दे दो थोड़ा से, देखो, मैं उसके लिए वो ही कर रहा हूँ, जो उसके लिए सही है, बाकी तुम मुझ पर शोड़ दे, मैं सब हैंडल करनूँगा, और मैंने उसके लिए उसके लिए ठीके, तुम्हें जो करनाएं करो, ओड़े, त्रीक, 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 आपको भी, मैंने सारी डिटेल्स मेहल कर दियुए, त्रीक, बहुत कुछ लग रहे हैं आप, लगता है मेटिंग बहुत अच्छे हुए आपके, यहाँ, एक डील फाइनल करने दिल्ली जा रहा हूँ, बहुत बड़ी डील है, वो, साभ, मेरेको तीन दीन का छुट्टी चाहिए था, रे, वै, क्यों चाहिए तीन दीन की छुट्टी? उससाभ, मेरे बाबा का शराद है, मेरेको गाउँ जाना है, अच्छा, अच्छा, फिर्टों लेलो चुट्टी, लिगे नहां, टाइमसे वापस आजाना? हाँ, टाइमसे आजाओंगो. वाँ, शिवम, अच्छा, विट्टा? याँ, डेट्ट, I'm fine. में अच्छा, राजू? श्यार. शिवम, में कुछ दिनों के लिए शहर से बाहर जा रहा हूँ. तुम्हें किसी भी चीज़ की जरूरत हो, तुम्हें मुझे कॉल कर लेना, ओक्यों? डेट्ट, आप हमेशा मेरी सपोर्ट करती हूँ. नों बिल्कुल नहीं करती. कुछ भी बोलो, नो. अब जाने से पहले उनको बोल कर जायेगी. ठीक है बिटा, मैं बोल दूँगा. लेकिन तुम्हें भी ध्यान रखना हो. तुम उसे इतना भी परिशान मत करना, कि वो तुम्हें फिर से माना कर दे. लेकिन उसकी नो में तुम्हारी फिक्र होती है, बिटा. तुम भी अपने अर्जिस को नो कहना, कंट्रोल करना सीखो. ठीक है? खुद हीरो बनकर मुझे विलन बना रहे हो शुवम की नजरों में? हाँ, तुम्हारे तरीके सही और मेरे तरीके घलत, जबकि तुम खुद उससे ड्रंग्स लाका दे रहे हो. प्रिया, मैंने डॉक्टर से बात की थी. एक जटके में उसकी अदब यह छूट नहीं सकती, हमें उससे टाइम-टू-टाइम दोस देने पड़ेंगे. और यह भी देखना होगा कि कहीं वो वॉयलेट नहीं हो जाए. अच्छ? तो उससे मेरे बरों से क्यों छोड़कर जा रहे हैं तुम? प्रिया, क्योंकि मुझे पता है कि तुम उससे बहुत प्यार करती हूँ. और इस दुनिया में उसका तुमसे अच्छा केर कोई नहीं कर सकता. और तुम्हें पता है ना, मैं बिजनस मीटिंग के लिए बाहर जा रहा हूँ. हाँ, यह सही है. तुम बिजनस मीटिंग के लिए दुनिया घुमो और महया खाना बनाते-बनाते मर जाओ. मिटका पामा जो मेरा ब्रेन चाइल था, आज उससे मेरा कोई लेना देना ही नहीं है. लेना देना क्यों नहीं है? तुमने कभी सोचा है तुम्हारे सपोर्ट के बिना ये सब पॉसिबल हो सकता था? देखो, प्रिया, मिटका और शिवन दोनों हमारी रिस्पॉंसिमिलिटी है. क्या बात है भाई? इतना ध्यान से क्यों देखा है? सर अपको देखके किसी की याद आ गई. वो एक बिजनसमैन है. मैंने हाली में उनका वीडियो देखा था. उसमें दिखाया था कि उन्होंने अपने कॉलेज में अपने दोस्तों से उधार लिया और आठ बिजनस खोले और सब फेल हो गए. फिर अपनी वाइफ का आइडिया लेके उनसे पैसे लिये और बिजनस खोला तो वो सक्सेस्फुल हो गया. दवायों का बिजनस. सर मैं उनकी दवाया खाता हूँ बहुत अच्छी है और बहुत सस्ती भी है. तो थोड़ा आपकी शकल उनसे मिलती है. इसी है. शकल इसले मिल रही है क्योंकि मैं वही हूँ. और तुमने सही कहा, वाइफ का आइडिया विजनस से ही बिजनस सक्सेस्फुल हो है. वाँ, आपकी अच्छी अच्छी है. आपकी इंप्रेस्ट, व्रो. विजिए फिर्स ताइम एंग्लिश स्पीकिकिन कैभी. थेंग्यों, सर्. और सराज दिन भी कितना अच्छा है, मैं आपसे मिला. और सर्, मेरी वाइफ को नाँ, दो बेटी के बाद अभी बेटा हुआ है. पर यहां बोली क्या था? सर, ये लिजे ना प्रशाद. सर, एक्चलिलिए मैंना मन्नत मांगे थी. बेटा होगा, तो फिर में प्रशाद चड़ाओंगा. कंग्राचुलिश्यन्स. मुझे बाद अजीब लग रहा है. तुम इतने एजुकेटेड होकर भी इन सब चीजों में फासे हुए. कल्थी मेरी नीए, सर, इस दुनिया की है. एंसान चान तक पहुचिया, लेकिन अभी भी विम्मेन की रिस्पेट्नी करता है. क्याहाँ विम्में कीजेटाने की में कीजे विम्में ख़रूब या रफना isto. तुम आशी होनाशी विम्में की इन सब खर प्रम पर रहा है. हम खाना घरम करतेते हैं. खाना खाग्या है, अम्मा. अवी हमको को स्वार्च चेलिए. सुन्सा अपड़े उत्तार. सुन्सुनिये, मत करिये, प्लीस, मत करिये. जट्टा मैना चुरुए. डॉक्टरने भी मना कियाता, आपतो जानते हैं, बच्चे को नुक्सानोगा. भाळमैं गैत्तु, दिराये बच्च, अट्टिरी डॉक्टर. समझ्जी, अभी, अबी, प्लीस, मत करिये, प्लीस, मत करिये. हमाडी बेटिके आस्पास में दिखेना, तुम्, तौम्ची इरके रख्टेंगे, अबीस, आपको, माटिलेंगा, कि दो दिख्या. हिम्मत नहीं है, तो हिम्मत पैदा करनी पड़ती है. ये दुनिया है, और यतको कमजोन समझती है. इसलिए ये रूप दिखाना पड़ता है. इम्मा, आप माली, किसी को प्र माड़तोगे. इतना समझेल, हमारे होत्ते हुए. तोम दोनोंको कोई कुछ नहीं करसकत्ता. जाहिस के लिए, हमें कुछ विकन्न अपड़े. क्या खुद को इतना शिश्य में देखता है? मैं तेरे को ऐसे आग भरके रिखती हो, कम है क्या? चला, जा, खाना खाते है. वो भी एकी प्लेट में. आना, प्यार बड़ेगा. तेरह घाव अभी तक भरा नहीं. दवाई नहीं लगाता ना तू? रुक, मैं लाती है. कोई ज़र्वत नहीं है. तुम्हें खाना रख दिया ना, अब जा. मैं तेरे से इत्मा प्यार करती हूँ. तेरे से शाधी करना चाती हूँ. और तु ऐसे कुट्टे जैसे हकालता है मेरको. देख, ज़्यादा भावमत था. मान जा. मेरे जैसे दूसरी मिलेगी नहीं तुझे. मैं हूँ. जो खाना खाने के बजाए, तेरी गाली खाती हूँ. और मुस्कुराती भी हूँ. तुब तुब तुब. जो. सार्ण, मेरे हाज़़ण अविनाश्त्रीपाटी, सार्ण. वो दो दिन से मिसिंग है. उनका फोन भी स्विच आए. मतलो? सार्, दिल्ली में उनकी मीटिंग थी, जिसके लिए दो दिन पहले ही वो घर से बहार निकले थे. फ्लाइट थी, उनकी दिल्ली की. लेकिन मैंने जब एरलाइन में फोन किया, तो पता चला कि उन्होंने फ्लाइट बोड ही नहीं की, सार्. आपको पता था कि आपके पती दो दिन से मेसिंग है, और आप आज आने हैं पुली स्टेशन? हाँ सार्, वो अकसर बिजनस ट्रिप के लिए जाते रहते हैं सार्, वैसे भी हमारी फ्रिक्वेंटली इतनी बात नहीं होती है, और मुझे लगा कि वो बिजी होंगे, इसलिए मैंने इतना नहीं सोचा, लेकिन कल और आज दोनों दिन मेरी उनसे बात ही नहीं हो पाई, उनका फोन स्विच आ रहा है, आपने अभी बताये कि आपकी बात नहीं होती थी, तो यह भी तो हो सकता है, कि वो अपनी मर्जी से कहीं कायों, किसी ऐसी जगह जहां वो आपको बता कर नहीं जा सकते हैं? ऐसा नहीं सर, वो मुझे बताते हैं सर, और मेरे सामने ही उन्होंने एरपोर्ट के लिए कैप बुक की थी, मेरे सामने ही वो घर से बाहर निकले थे सर, ओके रिलेक्स, हम कुछ करते हैं. सर, अविनार सर ने जाने माने कार्डियोलोजिस्ट, डॉक्टर चोपडा के साथ में एक डील क्रैक की थी, और इसी सिल्सिले में उन्होंने उन्हें दिली भी बुलाया था. तो फिर अविनार ने प्लाइट लीक हो नहीं? उसने भी ज़्यादा इंपोर्टेंट कुछ और चल रहा था किया? सर, इस डील से बढ़कर सर के लिए कुछ इंपोर्टेंट नहीं हो सकता. सर, दो साल से इस डील के लिए महनत कर रहे हैं. सर, मुझे तो लगता है सर किसी मुसीबत में है. मिटका फार्मिसी ने बहुत जल्दी ग्रो किया है. तो पॉसिबल है कोई डिस्प्यूट या राइवल्रीज? सर, इस इंडस्ट्री में कट्थ्रोट कॉंपटिशन तो चलता ही रहता है. और कॉट के बाद तो और भी बढ़ गया है. पर सर, उनकी किसी से दुश्मनियों ऐसा हमें कभी भी अंदाजा नहीं हुआ. और सर ने भी कभी ऐसा कुछ हमें बताया नहीं. प्रक्षियों प्रक्षियों. कहसे लगरीव, एकदम्हों हौट ना? तुम्हेरा आगई. आये कहा, तु अंदर आने देगा तो आउँगी ना? बोलना, कैसी लगएँ? मस्ट लगएँँ ना? तु आदमी है कि क्या है? कि मेरे में कुछ कमी है? सुंदर नहीं लगती है, क्या मैं तुझे? तेख, मैं ना तेरी से बहुत प्यार करती है. तेरे लिए कुछ भी कर सकती है. मतु समझ ना, यार. मैं तेरे लायक नहीं हूँ. मैं तुझे, मैं तुझे खुष नहीं कर सकता. क्यों नहीं कर पाएगा? नहीं बता सकता, यार मैं. क्यों? क्यों नहीं बता सकता? अब जब तक बताएगा नहीं, मैं आपरी बैटेगी, हिलेगी नहीं आसे. ठीके, बताता हूँ, मैं. देख लिया, मधु तुम्हें एक आदमी से प्यार करती हो, वो मैं नहीं हूँ. मैं क्या हूँ, मुझे भी नहीं पता. है फज पता है। पापा, पापा, हम बोर रहे हैं. पापा, हम आपके हाथ जोड़ते हैं, पेर पड़ते हैं. प्लीज, प्लीज, हमें आजले कर जाएए. पापा, यह आदमें महार डालेगा? बार-बार कहा है फोर्म करती होतों? पापा, देखो, अब जो है, तुम्हारा वहीं सब कुछ है, अब यहाँ कुछ नहीं रखा तुम्हारे लिए. पापा, अगर मा होती ना, आज, अमारे साथ, अमारे साथ हहसान नहीं होता, ना, वो कभी होनें थेट्दी? वो होती तो ना, अब नहीं है ना? सर, काप कंपनी की इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग, ड्राइवर का नाम शरवन किशोर है, वो 26 साल का है, इंदौर का रहने वाला है, सर, कंपनी ने बताया कि उस दिन उसने पैसेंजर लेने की फॉरन बार ड्राइव को कैंसल कर दिया था, तब से वो जॉब पे नहीं आया आप यहीं आसपास रहती हूँ? जी. यह शिरवन की शोर है, पेचानती हूँ? जी, साब. यह शिरवन की शोर अभी काम ही लेगा? पता नहीं, साब. तीन-चार दीन पहले तो देखा था, उसके बाद मैं पता नहीं कहा गायव हो गया. मदू, अवरत उन्हें सच्चमुझ मुझसे प्यार किया है, तो प्लीज, मेरी जू असलियत मैंने तुझे बताई ना, वो किसी को मत बताना. हलो, वाट? जिसने भी हैं मडर किया हैं, बहुत नफ्रत करता होगा शैदिय साथ में से. बोड़ी के पांच टोकड़े, हाथ पेर वोन थड़ मिलगिया, येक्के सर गायव है. सर, एकमार, हेलो, क्या? ठीक, ध्यानकों पहुष्टे. सर, बोड़ी का सरभ्य वरामद होगे. सर, ये तो अविनाश है? अविनाश के केस में सबसे अलग और अजीब बात है, कि कैप ड्राइवाट शवन का पैसेंजे लेकर ड्राइव कंसिल करना, और उसके बाद उसका और उसके फोन दोनों का लापता हो जाना. कैप में बैटने के कुछ देर के बाद उसका फोन उपको आथा. तो पॉसे बहले, किसके पीछे श्रवन हो? परसार, एक रैंड़म कैप ड्राइवर और इतने बड़े अंट्रप्रणोर का, क्या रहलेशन है? ये तो पता करना है मैं. इसको पोस्ट्रप्रणोंगे लिए बेज़वा, प्राइवर को इन्फ़ाम करो. और इन दोड़ चल्ल्लेंगे त्यारी करो. सर्व, ये, ये, ये नियो वो सकत्ता? अविनाष्म मुझ्जे चोड़का नी जा सकत्ता? अविनाष्म मुद्धख़ तो! ए पुर्णी, माम, पुर्णी, माम. श्रवन किश्वर यहीं रहत्ता है? क्याया बुलावोज़़? वो गरपर नहीं है? क्यां गया? कथ्त्य काइगा? जी, पतानी, वो कभी बता कर नहीं जाता है? चुटि बोलुवरेयह, बता कर नहीं जाते? ऐ! क्या बात करें शेया? शरवन किशोर, तुई है? आप है हूँ. तीरवा बाप शरवन किशोर. बोलनलेशंद дав Bev swornे, डिके दूँ. साव, माम, कुट्टो weer घुए. यह साब, आप ही बताऊना साब, ऐसे में हम कैसे बचानत कि यह कौन है, हमको लगा कि मेरी बीबी का खोई अब अगर तुई श्रवन किशोर है ना, तो बतामें, मुंबई से इन दौर कब आया थू, तेरा फोन क्यूं बंद है, और वो गाड़ी कहा है, जो कैप कमपणी के लिए चलाता है तू? मुंबई गाड़ी केप कमपणी, क्या बात करों साब, हम जिंदगी में मुंबई नहीं गया है साब, नाई हमको गाड़ी चलाने आता है, यहार तक कि दो साल से तो हम इंद और से बाहर तक नहीं गया है साब, पर तेरे आइड़ी पे पिछले दो साल से एक आदमी का मार पिडोर्स का काम है साब, नहीं साब, पर तुससे भी खुंकार वो है, बॉड़ी के छे टोकड़े कियों उसने, मर्डर में प्रायम सस्पेक्टर जिसमें तुझे उठाया है, अविनाश के गायव होने से लेकर अभी तक फरा रहे हो, अब अगर तुने सच नहीं बो कदम, कर्वोईस को से, यह, वे फचार, वे फचार? सर, हमने श्रवन के ट्रेवल रिकॉर्स चेक किये, वो सच बोल रहा था, वो मुंबई कभी गया ही नहीं, उसको कोई कनेक्शन भी नहीं है वहाँ पर, सर, फेक श्रवन जो कैप ड्रायवर था, उसने असली श्रवन के अडर्स पर, पहले नकली आधार कार्ट बनवाया, औ फिर उस आधार कार्ट के बेसिस पर और डॉक्यमेंट्स बनवाया, मतलब ये नकली श्रवन जो भी है, इसने बहुत सो समझ के प्लैनिंग किया, लेकिन एक बात अभी तक समझ में नहीं आ रहे है, उसने मुंबई में बैठके, इंदौर के श्रवन को क्यों चुना, सर, हो अविनाच के बेट्र शिवम के बारे में पता करू, ये लड़का मुझे थोड़ा अजीब लगाए, ओड़ी साम, शिंदे अविनाच, मैंने वो सारे पॉइंट्स अंडरलाइन कर दिया है, जो तुम्हें के सामने हाइलाइट करने है, जो हमारे प्रजेक्ट का यूएसपी है, ठीक है? ओड़ी, बॉस. और ये क्या? तुमने फिर से पुरानी शिट पहन लिए? मैंने इस मीटिंग के लिए नई शिट... देखो, बॉस, इसमे तुम्हारे नई चलेएगी, जो कि ये शिट मेरे लिए बहुत लग्या है, तुम्हें अपनी फ़र्स शालरी से ये शिट की थी, मुझे. जब मेरे पापा सह मिलने गया था, तब भी मैने इसट पनीथी, और उन्होंने पहली बार मही हाँ कहए दी Chu. और जब शिवमिज दुनिया में खाया," तब मैंने इसट पनीथी. मुझे दो लगरा ये क्लाइट हमारे अब पहली बार मही हाँ करने वाला है. आपको, आपको, पॉन्ती बोलू. शिवम के बारे में पता चला है कि वो ड्रग अडिक्ट है. सर, तीन महीने पहले, शिवम और उसका दोस्त एक पाटी में डख्विचने के लजाम में गरफपतार हुएते हैं, और अर् सारी कारवाई शिवम के दोस्त की खिलाब होई. शिवम साफ बच कर निकल लिया और सर इभी पता चला है कि जो ऑफिसर उस केस की जाच कर रहा था उसने कूर्ट में चार्षीट फाइल करने की तुरंट बात रिजाइन कर दिया था तो मतलब तुम कहना चाहते है कि अवनाश ने अपने पैसर पहुँच के अदम पर अपने बेटे शिवम को उसके से बचा लिया यस सर अचुकी शिवम बच गया इसलिए पूरा केस उसके दोस्त क्या केस्ट हो गया वह लड़का है का अचकल जेल में सर सजा काट रहा है और बाप आज भी अपने बेटे के साथ कोई नाइन साफी की वज़ये से बहुत दुखी है कहीं इस नाइन साफी चे नाराज हो करते हुए उसके बापने अवनाश से बदला नहीं लिया? पता करो, वह अचकल कहा है और क्या कर रहा है जिसने वह चार्चीट फैल की थी और उस लड़के के बाप को भी बलाओ सर्र। काश ले पाता, सुना चे टुकड़े किया उसके बहुत अच्छा लगा सुनकर और अच्छा लगता अगर यह सब मैंने किया होता एक लोते बेटे का बाप वो भी था और मैं भी, फर्क सिर्फ इतना था कि वो एक अमीर बाप था क्योंकि उस ओफिसर के सामने अपने बेटे के लिए गिड़ रहा है तो हम दोनों ही थे अफ रिकार्ड मिलने के लिए थैंक यू सरु मुझे पता है शिवाम ने गलती की है इन फाक्ट बहुत बड़ी गलती की सर, हमारे बच्चों को माफ कर दिजिए और वो कोई गलती नहीं करेंगे आप जो कहेंगे जितना कहेंगे मैं दोगो लेकिन प्लीज उन्हें कोई हार्ष पनिशमेंट मत देना उसके बाप ने ओफिसर के मुमें पैसे भर दिये और फिर दोनों बाप बेटे ने मेरे बेट पॉसिबल है कि श्रवन के मर्डर में इसका हाथ हो, तब भी यह समझ में नहीं आरे कि इंदोर का श्रवन जो कभी मुम्बई आया तक ने, उसको फ्रेम करने का क्या मतलब है और वो केप ड्रेवर, वो कौन है और कहा है? हेलो, वाट, क्यासे? क्या हो, सर्व? श्रवन केशोर का मर्डर हो गया है कदम यह सिर्फ इतवाक नहीं हो सकता, कि एक आदमी कैप में बैठता है, कैप ड्रेवर पैसे इंजे लेकर बुगेंग कैंसल करता है और कुजिन के बाद उस आदमी का प्रूटली मर्डर हो जाता है, कैप ड्रेवर में सिंग है जिसकी आईडी पे पिछले दो साल से शरीफों के तरह काम कर रहा था, हम जब उससे इंक्वारी करते हैं तो उसका भी चाकू मार के मर्डर कर दिया जाता है हो ना हो, और विनाश उस कैप ड्राइवर और इन दोर के शरवन के बीच कुछ ना कुछ कनेक्शन तो ज़रूर है तर क्या पाप, पाप, बाप, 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 बाप को समझे रिके कोषिषिष हैं ना, पाप, अहमने, नहीं जाना, वा अपप सिंधार, बाबा, अगेले नहीं रह सकते, बाबा. अमारी हालत, अमारी हालत्तों देगी है. तुम कोई पहली औरत नहीं हो, जो विद्वा हो गई हो और पेड़ से हो. हम बता दे रहे हैं, हमको अपनी छाती पर कोई बोज नहीं चाहिए. बाब, अम्मी सालत में. तुम जौवं वंदे, हम बाद में बात करेंगे. हम्मा अन्ते, हमरे बेटा स्रौन कुस्स हैल्था. लेकिन इपने शालूमें इत्ते कुछ नावो? हमरे के कुछ समझ में नहीं आ रहा है. कि अचानक स्रौन के साथ ही क्या हुआ? जूटी तसली ना दे. अपनी बेटी से पुछ का हुआ. दिलीप याद, तुने अपना बेटा खोया है, तो उसने भी अपना पती खोया है. हमरी बेटी तेरी बहु है. उसकी पेड़ में तेरे खांदा नुका वारी सेर्. भाण में जाये बहुत, और भाण में जाये वारी सेर्. हम तो यह सोच के पैस्टार है, कि एसरी मनुस लडगी को अपनी बहु पनाया है? क्यों? जो हमरे बेटे को खा गई? श्रवन और अविनाष, यह दोनों कानपूर के रहे हैंने मलें? शर, शेहर और शेहर और शेहर और शेहरा है. क्यों? क्यों, साथोनी, कि श्रवन और अविनाष, डवल मड़र केस के तार कानपूर सेचुने? और हमारे सवालों के जवाब, इसी लोकेलेटिमें पेच्चेपे? शेहरे, कदम, कानपूर चल्ली के द्यारे करो. शर्र. शर्र, यह आविनाष का गारे? और यह सर्वन का? हमको तो कुछ हो समझ में नहीं आरहा, साथ. यह सब कैसे हो गया? पहले, अविनाष, अरव अमरव बेटा है. किससे पेश्रा के आपको? बता सकते हैं, कौन कर सकता है इसका? क्या बताया, साथ? कुछ समझ में नहीं आरहा. अविनाष के पीता केसम, और आमदूनों दोस्ते, दोनोंने एक्केक करके, अपनले एक्लोथे, उल्लादकों खोधियाजाओ. यह, आपके पडोस में... मीरा! आप यहाँ? सर, यह हमारा माईका है. उनके जाने के बाद, हमारा इंदौर में रहना मुश्किल था. तुम यहाँ कानपूर चले आए, पापा के गर. सर, यह मीरा है, श्रवन के भाई. तो मतलब, श्रवन, अविनाष और आप, तीनों पडोसी हैं? तहले मुंबई, फिर इंदौर और अपकानपूर. फिर भी अभी तक हमारे हाथ खाली है. इस टाइंगल ने सर घुमा दिया मेरा. कुछ तो मेजर है, जो हम मिस कर रहे है. यह कर्मिनल हमारी आँखों के सामने गेम कर रहा है, और हम उसे पगड़ नहीं पारे है, ऐसा मेरी करियर में आज तक नहीं हुआ. सर, एक्चुली कोई क्लू नहीं मिल पा रहा है. सब क्लेर है, अब विनाश और श्रवन दोनों एकलोते बेटे थे. दोनों की फैमिली दुखी है, और उन्हें किसी पे शक हो. सर, एसा भी कोई हिंट नहीं मिल रहा है. मेरा की फैमिली, उसमें कौन कान उसका बेग्ड़ाउंड चेक किया? यह सर, मेरा की फादर की नाम भानू है. उनके तीन बच्चे हैं सर, दो बेटी हैं और एक बेटा. सर, मेरा पहले इन दौर में रहती थी, श्रवन के डेथ से पहले. सर, एक बेटा है 15 साल का, जो माबाब के साथ कानपूर में रहता है. और सर, सबसे बड़ी बेटी स्वाती, उसके बारे में कुछ पता नहीं चल पाया. लोगों का कहना है कि वो बहुत पहले घर छोड़ कर भाग गए थी. कदम जब इससे कुछ मिल्ले वाला नहीं है, तो इतनी लंबी कानी क्यूं सुना रहे मुझे? इससे अच्छा हो था कि तुम उस फेक श्रवन, कैप ड्रैवर के बारे में पता करो. जो, पोसकता है कि वो कीसी थरेच्छा है, जो. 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 मेरा? इदी? स्वात्ति इदी? जो. जो. अरुमात्त. तुम्हें पत्ता है पोच्छु तुमारी? जो. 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 मैं हुना यहां प्रबी? तेरे लिए? सब्कोत्तमोग्या. जो. जो. सब्कोत्तमोग्या? जो. आवे तुम्धोरो. फिर से हमारी चाती पर मुंगलने के लिए? तुम्हें? तुम्हें चाती है, कि तेरा यह रूप देखकर पूरा समाज हमपनासे? आपको वस अपनी औरी समाज ही बड़ी रहती है. हम और मीरा क्या चाते है, किस हाल में कभी सोचाया आपने? मेरी इस रूप का भी कारण ना आप ही हो. आपके वज़े से हुआ आई है. खेर, हम यहापर कोई बहस करने नहीं आया है. हम भी बहन के लिए आया है. अच्छा. अपनी बहन के लो, और निकोर यहां से. वो भी करेंगे. निकलेंगे आज से हम. समझ नहीं आ रहा है. हम क्या मिस्स करें हैं, कहां चू को रही हैं हमसे? इन तीनों फैमिलीज में आपस में कभी कोई कॉनफलिक्ट रहा है? कोई दोश्मनी या कोई जगड़ा, जिसके बारे में अभी तक हमें पता नहीं? सर, अविनास औश्रवन की फैमिली की ऐसी कोई हिस्ट्री नहीं ओर क्रिमनल हिस्ट्री एक्चुली भानु की बहीं है अ। मतलब 15 साल पहले भानु की पहली वीवी ने पंखे से लटका सुट्र कर ली थी, लेकिन उसकी बेटी का कहना था कि उसकी मा का मढ़र हुआ है. मैं अपनी जान अपनी मर्जी से ले रही हूँ, मेरी मौत के लिए मेरे अलावा कोई जिम्मिदार नहीं है, इतना फॉर्मल सुपेड नोट, मैंने अपनी जिंदगी में पहली बार देखा है मेरी माँ हम दोनों बेहनों की ढाल बना करती थी, मैं अपनी मा की ढाल बन कर उनको नहीं बचा पाई, पर आज उनका बदला पूरा कर दिया, आज वो बहुत खुश होगी पानू, तो जेलता कैसे है इस अरत को? पूठो बेटी पैदा करके चोधराइन जैसे ऐसे घूंती है, जैसे बेटा जन दिया हो पर हेकडी तो देखो, तीसरा बच्चा पैदा करने के लिए भी मना करती है, अरे वही एक लड़का हो जाए, विचारे को वारिस मिल जाए, कोई बुड़ापे में हाथ पकड़के चलने वाला हो, सारा देने वाला हो पर उसे पीछा छुड़ाओं कैसे, वो मेडा पीछा नहीं छोड़ने वाली, अगर छुप छुपा के शादी कर भी लिए, उसे पता चल जाएगा मुझे और उसको, हम दोनों को माज डालेगी अरे, तुम रस्ते से अटा दे ना, हमने पास ऐसे इसते तरीके हैं, कि साप भी मर जाएगा और लाठी भी नेट टूटेगे बिल्कुल ठीक कहरा है, दलीप, निप्टाव से अब बिल्कुल ऐसा लगना चाहिए कि खुड़की है हमारे अकेले बस की नहीं है अरे, तुम चिन्ता क्यों करता है, हम हैं तेरे साथ में मैंने पुलीस को बताया था, कि मेरी माने सुखेट नहीं किया है, उनका मडर हुआ है पर वहापर किसीने मेरा यकेन ही नहीं किया, शायद मैं चोटी थी या लड़की थी इसलिए तुमने इतनी लंबी प्लैनिंग के, ख़र छोड़ा, सोसाइटी में फिट होने के लिए स्टेंज किया लड़की से लड़का बनी, और बदले की भावना में एक नहीं, ऐसे दो लोगवा का मड़र किया, जो इनोसेंट थे जिनका तुम्हारी मा के मरड़र से कोई लेना देना नहीं था? कैसे लेना देना नहीं था? उन दोनों के बाप ने बेटे के बाप होने का गुरूर था उनमें, और उनके वैसे उन्होंने मेरे बाप को बेटे के लिए उकसा आया, इसलिए मैंने सोचा, कि उनके एक लोटे बेटे, उनके वारिस को में खतम कर दूँगी. यह तुमारा सोचना है, पर सच यही है, अविनाश और श्रमन की कोई गल्ती नहीं थी. गल्ती थी उनकी, कि वही उनका गुरूर थे, अगर उन बुढ़ों को मारती, वह मुक्त हो जाते है. इसलिए ऐसे जगह चोट मारी, जहां सबसे जादा लगेगी. अब दोनों बुढ़ों के लिए जिन्दगी मौत से बत्तर है, और सलिए असान नहीं था. मैं लगा था, दो साल से कैप ड्राइवर बनके वहाँ पर घुमती रही, अविनाश के एरिया में, कि कभी तो बुकिंग आएगी. और फिर आई, उसके बाद दिलिप चाचा के बेटे शरवन को इंदोर में टार्गेट किया मैंने. और फिर आखिर मैं अपने बाप को मारके मी मा का बदला पूरा किया. मेरी मा को इंसफ देर से मिला, मिला जरूर. यह वो देश है जो चांद पर पहुँच चुका है. पर फिर भी यहां एक लड़का और लड़की के बीच का भेद मानों मिटने के लिए तैयार है नहीं है. अब इनाश इसी समाज की देन है, जो औरत को प्यार और सम्मान दोनों देता था. दूसरा श्रवन, जिसकी मरदानगी औरत को नीचा दिखाने में, उसको बेज़द करने में, और उसके साथ जानवारों की तरह बरताफ करने में थी. और तीसरी स्वाती, जिससे समाज ने एक और आदमी की पहचान के बीच घुटने को मजबूर कर दिया था. स्वाती श्रवन और अविनाश के पिता ने उसकी मा के साथ जो किया. वो निश्चिती एक जुर्म था. लेकिन स्वाती ने कानून का साहरा लेने के बजाए बदला लेना सही समझा. मीरा कुछ सब पता था. फिर भी उसने मासूम लोगों की जान लेने से स्वाती को रोकाने और वो भी इस जुर्म हिस्तिदार बन गए. स्वाती को एक गुनेगार बनाने में नियाए ववस्ता भी जिम्यदार थी. जिसने उसकी मां की हत्या को स्वाती के बताने के बाद भी आपके मान के केस क्लोस कर दी Crime Patrol की इस स्पेचल सीरीज में हम आपके सामने ऐसे ही और केसे लेकर आते रहेंगे जिन में ना सिर्फ करवी सच्चा ही होगी बलकि वो समाज के लिए एक काईना भी होंगे जै हिंत